हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम दो महत्वपूर्ण बातें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे OROP 3। जी हाँ, 1 जुलाई 2024 से ड्यू डेट है one rank one pension revision 3 की। और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने और सरकार ने भी देखिए कहा था कि देखिए OROP 3 में देरी नहीं होगी, क्योंकि हम OROP 2 को 4 किस्तों में दे रहे हैं और इस चीज़ को सरकार की तरफ से भी सुप्रीम कोर्ट में माना गया था। तो हम उम्मीद करते हैं कि 1 जुलाई 2024 से OROP 3 जो है वो लागू हो जाएगी। और ये लागू होना बहुत आसान काम है। इसके पीछे की वजह है PCDA। PCDA के पास सारा डाटा अवेलेबल है और उसको OROP 3 की टेबल्स बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए। देखिए, जिसमें हम बात करें कि कितना टेंटेटिव आपकी pension हो सकती है, कितनी बढ़ोतरी हो सकती है, उसके लिए एक टेबल है जो मैं आपके सामने लेके आया हूं। सभी रैंक में जिसमें बढ़ोतरी दिखाई दे रही है। सिपाही 22,850, नायक 26,750, हवलदार 27,100 और ऐसे देखिए सिपाही से लेके ऑनररी कैप्टन तक सभी रैंक्स उसमें शामिल किया गया है। फैमिली पेंशन में हुआ बारह सौ सड़सठ रुपये का इजाफा। जी हाँ, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो है और कैसे आप अपना हक ले सकते हैं। बारह हज़ार बीस रुपये पर महीना pension मिल रही थी फैमिली पेंशन को, वो हमारे पास आए, हमसे जुड़े, हमने उनका ग्रीवेंस डाला और उसके बाद में उनकी pension तेरह हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये हो गई है, यानी बारह सौ सड़सठ रुपये पर महीने जो उनको बनता था, जो नहीं मिल रहा था पिछले साढ़े चार साल से, वो उनको मिलने लगेगा और पिछले पाँच साल का उनको एरियर भी मिलेगा। तो दोनों ही बातें आज के अपने इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले 1 जुलाई 2024 से OROP 3 मिलना बहुत आसान, सभी रैंक को होगा फ़ायदा। आखिर मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? देखिए, OROP 2 का जो पॉइंट फोर पॉइंट थ्री देखेंगे तो उसमें बताया गया था कि 2018 का मिनिमम और मैक्सिमम का लाइव डाटा लिया गया और उनका एवरेज निकाला गया, जिससे OROP 2 की टेबल्स तैयार की गई। अब देखिए 2023 का पूरा का पूरा डाटा इस पर्स के पास अवेलेबल है, मिनिमम भी अवेलेबल है सभी रैंक्स का, मैक्सिमम भी अवेलेबल है और सबकी क्वालिफाइंग सर्विस के आधार पर अवेलेबल है। तो अब इस पर्स के लिए बहुत ही आसान है OROP 3 की टेबल तैयार करना या पूरा का पूरा डाटा तैयार करना। देखिए एक टेबल है जो हमने बनाई है, जो कुछ डाटा हमारे पास अवेलेबल हुआ है, जिसमें हमने सभी रैंक को OROP 1 में कितना था, सेवन CPC में कितना हुआ, OROP 2 में कितना हुआ, अब OROP 3 में टेंटेटिव कितना हो सकता है वो यहाँ पर बताया गया है। पर मंथ कितनी बढ़ोतरी हो सकती है वो भी इस टेबल में दिखाया गया है। मान लीजिए सिपाही 17 साल है तो देखिए उनकी अट्ठारह हज़ार आठ सौ सात से बढ़कर बीस हज़ार चार सौ पचास रुपये, यानी लगभग सोलह सौ तैंतालीस रुपये पर मंथ का यहाँ पर इजाफा देखने को मिल सकता है। नायक 22 साल की बात करें तो देखिए तेईस नौ सौ पच्चीस से बढ़कर छब्बीस सात सौ पचास हो सकती है, यानी दो हज़ार छः सौ इक्यासी रुपये। हवलदार 24 साल, देखिए इनका भी देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगभग पंद्रह सौ पचास रुपये के आसपास का इजाफा। ऑनररी नायब सूबेदार, नायब सूबेदार, सूबेदार, सूबेदार मेजर, ऑनररी लेफ्टिनेंट एंड ऑनररी कैप्टन, सभी रैंक्स को इसमें शामिल किया गया है। और देखिए सभी को कुछ ना कुछ यहाँ पर बढ़ोतरी दिखाई जा रही है। 24 साल हवलदार की देखिए यहाँ पे मिनिमम बढ़ोतरी दिखाई दे रही है पंद्रह सौ पचास रुपये के आसपास। और अगर मैक्सिमम बढ़ोतरी की बात करें तो देखिए यहाँ पर नायब सूबेदार की अट्ठाईस सौ रुपये दिखाई दे रही है, क्योंकि देखिए पिछली बार जितने भी नायब सूबेदार एंड सूबेदार थे उनकी pension में बढ़ोतरी नहीं थी, लेकिन इस बार उनकी सभी की pension में लगभग 2000 से ज़्यादा की बढ़ोतरी होती दिखाई दे रही है। देखिए जब ओरिजिनल टेबल्स आएगी तब आपको पता चलेगा एक्चुअल फिगर्स क्या हैं, लेकिन ये डाटा अभी टेंटेटिव है। अब चलते हैं दूसरी बड़ी जानकारी की तरफ। देखिए एक पेंशनर मेरे पास आते हैं कि देखिए हमने दो बार सीपी ग्राम पर कंप्लेंट डाल लिया है, लेकिन हमें O R O P two का एरियर नहीं मिला है और ना ही pension हमारी अपग्रेड हुई है। देखिए हमने उनका ये पूरा डाटा लिया और एक ग्रीवेंस बनाई। यहाँ पर सारी चीज़ें हमने उनको लिखी कि देखिए as per table number triple six जो 20 जनवरी 2023 को आई थी, टेबल, टेबल नंबर 27 के अनुसार फैमिली पेंशनर की pension तेरह हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये होनी चाहिए और जो अभी तक रिवाइज नहीं हुई है उनको मात्र बारह हज़ार बीस रुपये मिल रहे हैं। और जो पिछली दोनों ग्रीवेंसेस इन्होंने डाली थी उनका हवाला भी यहाँ पर हमने दिया। इन्होंने neither I get revise pension nor arrear of O R O P two. अब देखिए इन्होंने सारी चीज़ें अपनी लिखी, अपना पूरा डिटेल जानकारी दी और उन्होंने सबसे बड़ी बात क्या है कि यहाँ पे हमने बिल्कुल मेंशन किया कि देखिए as per table number 27 PCDA का सर्कुलर ट्रिपल सिक्स के आधार पर जो pension है वो तेरह हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये होनी चाहिए, लेकिन इनको जो है नहीं मिल रही है ऐसा। इसके बाद में देखिए यहाँ पर आज रिप्लाई आता है 24 अप्रैल 2024 को कि देखिए O R O P rate has been granted vide PPO जो कोजेंट पीपीओ नंबर 5 कॉपी अटैच, कि देखिए हमने आपका जो रेट है OROP का बारह हज़ार बीस से बढ़ाकर तेरह हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये कर दिया है और arrears due will be paid in the next monthly cycle, और अगले महीने का जो आपका पेमेंट pension आएगा उसमें आपका जो एरियर है, देखिए लगभग इनका पाँच साल का यानी जुलाई 2019 से लेके अब तक का एरियर बनता है और लगभग देखिए 90,000 प्लस एक लाख के आसपास का इनका एरियर बन जाता है, तो एक लाख का इनको एरियर भी मिलेगा और हर महीने बारह सौ सड़सठ रुपये की बढ़ोतरी हुई। अब देखिए जिसको अगर OROP का एरियर अभी तक नहीं मिला है, उनको लगता है कि हमें बनता है, हमें नहीं मिल रहा है, तो देखिए आप सीपी ग्राम पर ग्रीवेंस डालें और उसमें प्रॉपर मेंशन करें कि एज पर टेबल नंबर ये, एज पर इस सर्कुलर के आधार पर हमारा इतना बनता है, इतना मिल रहा है। तो देखिए आसान हो जाता है रिप्लाई आना, क्योंकि हमने जब 27 मार्च को रिप्लाई डाला और 24 मार्च को यानी 27 डेज में ये जवाब आता है कि देखिए आपका कोजेंट पीपीओ जनरेट हो गया है और जो आपका एरिया है वो नेक्स्ट मंथ आपको मिल जाएगा। जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।